हलो दोस्तों मेरा नाम है नंग्वार सौनी और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल एवियोस्टेक अनंग्वार सौनी में तो जैसा कि आपने देखा होगा कि मैं आपके यहां पे आल्वेश मनी मेकिंग टिप्स और ट्रिक्स लेकर आता हूँ यहां पर मैं आपको सभी टाइप के टिप्स और ट्रिक्स दिया करता हूँ चाहे वह ब्लॉगिंग से रिलेटिड हो, सौपीफाई हो, ड्रॉप चाहते हैं या आप already काम कर रहे हैं, तो आपके लिए और कौन-कौन से ऐसी opportunities होती हैं, जिन पे आप अगर काम करेंगे, तो आपको अच्छा काम मिलने के chances हैं, और साथ ही साथ से मैं आपको काम नहीं बताऊंगा, जो भी मैं आपको यहां पे ways बताऊंगा, उनको आपको fulfill कैस करके देना है, वो सारी चीजे मैं आपको यहां पे बताऊंगा, और आपके लिए total 9 tools आपके लिए बताऊंगा, जिसमें से कुछ premium भी है, कि मतला उनका free version है, और साथ में उनका premium version भी है, तो यहां पे वो सारे tools भी हम देखेंगे, और कौन-कौन से ऐसे 5 तरीके होंगे, ज जिनसे आप Fiverr पे एक अच्छी earning कर सकते हैं, तो यहां पे जो पहला तरीका है, हमारा पहला तरीका है, Fiverr पे अगर आप sort video ads की gigs बनाते हैं, तो वहां पे आपको बहुत अच्छे order आने के चांसे दें, आपको यहां पे पता होगा कि बहुत सारे drop shipping store है, या Shopify store है, किसी का क कोई product है, किसी की कोई success है, इन सभी products और success को promote करने के लिए, यहां पे sort video ads की जरूरत परती है, तो यहां पे simple सा मैंने search किया है, sort video ads और आप यहां पे देख सकते हैं, suggested में यहां पे और भी examples आगा है, जैसे कि Facebook ads हो गया, आप इन suggestions पर भी काम कर सकते हैं, जैसे कि Facebook ads हो गया, product video ads हो गया, Facebook ads हो गया, promotional video, Instagram ads, product video, video editing, तो इस type की skills पर आप काम कर सकते हैं, या फिर simple सा आप sort video ads पर भी काम कर सकते हैं, अब वो client पर आप छोड़ देजिए कि उसको Facebook पर यूज़ करना है, Instagram पर यूज़ करना है, YouTube पर यूज़ करना है, वो उसके इक्छा रहेगी, तो यहा पर तकरिवन 50 करीब यहां पर सभी का price है, जैसे आप यहां पर देख सकते हैं, 50 है, 35 है, 15 है, 50 है, साथ में यहां पर कुछ लोगों ने $10 भी यहां पर quote किया है, तो आपके लिए मैं एक चीज बता देना चाहता हूँ कि यहां पर आपको ज़्यादा cheap में भी नहीं जाना ह और ज़्यादा आपको high rate भी नहीं रखना है, आपको starting में आप max to max $30 यहां पर रख सकते हैं, और $30 में आपको starting में तकरिवन $50 की जो सबसेज होती हैं, वो आपको यहां पर provide करना है, तो हम यहां पर किसी भी $50 वाली एक gig को यहां पर खोल के check कर लिया करते हैं, कि इन्हो ने क्या क्या चीज़ां यहां पर provide की हैं, तो आप यहां पर देख सकते हैं, कि $50 में यह तकरिवन $35 का एक video दे रहे हैं, आपको यहां पर इसी type की और भी gigs यहां पर check कर लेनी है, सिर्क यही नहीं आपको और भी gigs चेक कर लेनी है, तो यहां पर आप तकरिवन $35 सेकंड य ने एक और चीज़ लिखिएगी, 15 से 35 सेकंड का यह वीडियो रहेगा, और आप इनको contact भी कर सकते हैं, पहले आपको इनको contact करना है, then आपको यहां पर order करना है, तो same चीज़े आपको भी लिखना है, और यहां पर आप देख सकते हैं, तीन दिन के अंदर यह delivery देंगे, द यहां पर आप इस टाइप के वीडियो बना सकते हैं, और आप इनके examples भी देख सकते हैं, कि किस टाइप के वीडियो यहां पर प्रोवाइट कर रहे हैं, आप यहां पर सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, आपको जो भी लगता है, वो सारी चीज़ें आप चेक कर लीजे, इसके जादा order है अब बात आती है कि अगर आपको ये service फुल्फिल करनी है तो आप कैसे करेंगे यहां पर आपके पास जिस टाइप का भी वीडियो आ रहा है जैसे आप यहां पर different type के वीडियो देखेंगे तो वीडियो में एक common चीज होती है कि background में एक वीडियो चलता है औ customer उसमें logo रहा करता है तो इस type की कुछ यहां पर services रहा करती है अब आपको अगर इनको फुल्फिल करना है तो एक टूल जो मैंने आपको last time भी बताये था तूल का नाम है इन वीडियो इन वीडियो एक फ्रीमियम टूल है चुकि मैंने तो इसकी premium services यहां पर purchase करके रखे पर क्लिक करना है आप यहां पर video ads पर क्लिक करेंगे आप आएंगे इस page पर और यहां पर आपको different ratio आपको दिखाई दे जाएंगी कि किस जैसे आप यहां पर 16 ratio 9 वाला गर करते हैं तो आप यह YouTube में भी use कर सकते हैं और आप इसको Facebook में भी use कर सकते हैं इसके बाद जो यह हो सात में εδώang पर square-size वाले भी होते हैं जो कि most Instagram के लिए बनाये जाते हैं यहां पे आप देख सकते हैं कि यह जो भी एड हैuben यह Instagram के लिए परफेक्ट रहेगा। जो भी हहां पे square size जाएरे ड़े अबमिन आपको बड़ी आसानी से बना सकते हैं आपको जो भी add चाहिए है या जिस type का भी आपके पास order आता है simple सा आपको पहले यहाँ पर size select करना है and then आपको उसको customize करना है तो यह बहुत ही simple है माल लिजे आपके पास एक कोई भी order आता है इस type का आता है कि क्योई घड़ी या men's watch का है तो आपको simple सा इसी template को use कर ले रहा है आप यहाँ पर simple सा कीजिए use this template and then आपके पास यहाँ पर option होते है जो भी चीजें आप text edit करना चाहते हैं image edit करना चाहते हैं जो भी चीजें आप यहाँ पर edit करना चाहते हैं वो सारी चीजें आप यहाँ पर edit कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं जो भी चीज़ें यहाँ पर रहेंगी वो सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाए देंगी जैसे लास्ट में यहाँ पर यह वेबसाइट का नेम है तो आप यहाँ पर सिंपल सा जो भी आपको साइट का नेम मिला है वो साइट का नेम आप यहाँ पर ड दिखाई दे रहा है यह logo चुकि मैंने already add करके रखा हुआ है क्योंकि यह मेरा premium account है तो यहाँ पर आपके पास logo add करने का भी option होता है simple साथ जो भी आपको logo मिला है वो logo भी आप यहाँ पर edit कर सकते हैं तो आपको अगर लगता है कि आपको logo edit करने की जरूरत है तो सारी चीज़े आप यहाँ पर ही कर सकते हैं यह एक best तरीका है जहां पे आप बड़ी आसानी से एड बना सकते हैं और जो भी आपने एड बनाया है आप उसका पूरा preview चेक कर सकते हैं उसमें music एड कर सकते हैं यहाँ पे आपको मैंने एक preview भी दिखा दिया कि किस टाइप से आपका एड दिखाई देगा आप यहाँ पर पूरा एड देख सकते हैं जो जो भी यहाँ पर वर्डिंग्स वगरा लगानी है वो सारी चीज़े आपको क्लाइन प्रोवाइट करेगा ठीक है और इसमें माली जाए आपको बेक्ग्राउंड म्यूजिक लगाना है तो यहाँ पर आपके पास म्यूजिक का जाता है text का option stickers अगर आपको कोई use करना है वो कर सकते हैं effects आपको डाला है shifts डाला है enhancement करना है उसमें अगर कोई mask या college layer आपको डालना है तो वो सारी चीजा है और जो भी आप content upload करना चाहें वो सारे content यहाँ पे आप upload भी कर सकते हैं जो भी images आपको client ने दी हैं, वो images आप यहां पे upload कर सकते हैं, यह आपको यहां पे upload का button रहा करता है, और उस image को आपको जहां भी use करना है, आप उसको यहां पे use भी कर सकते हैं, तो जैसे यह मैंने यहां पे image डाल दी, आपको इसको छोटा करना है, बड़ा करना है, वो सारी चीज़ें आप यहां पे कर सकते हैं तो यह बहुत ही customizable और एक perfect option होता है कि यहां पे आप जो चाहो वो चीज़ आप कर सकते हो तो इस type से आप पूरा add यहां पे बना सकते हो and then आप इसको export भी कर सकते हो आप यहां पहले आपका premium pack है क्योंकि यहां पे आपको कुछ videos भी मिलते हैं जिसे आप यहां पे media में जाएंगे आप यहां पे जो भी चीज़ सर्च करना चाहें जैसे आपने यहां पे simple सा shopping यहां पे सर्च किया तो shopping से related सारे videos आपको मिल जाएंगे लेकिन चुकि मेरा यह जो account है यह premium account है यहां पे आपके लिए कुछ rare ही videos मिलेंगे तो अगर आपको videos का इसू होता है कि आप videos कहां से लेके आएंगे background बे अगर आपको कोई videos चाहिए हैं तो उसके लिए भी मैं आपके लिए कुछ free sites बता दिया करता हूँ जिसने ऐसे एक है pexels.com आप यहां पे simple सा search करेंगे pexels.com slash videos तो आपको यहां पे thousands ऐसे free videos मिल जाएंगे जिनको आप reuse कर सकते हैं और यह पूरा content यहां पे royalty free और आप इसको free में यूज कर सकते हैं मैंने यहां पे simple सा shopping सर्च किया और आपको जो भी shopping से related video चाहिए है आपको यहां पे सारे videos आपको यहां पे दिखाए दे जाएंगे वो सारे videos को आप simple सा यहां पे click करके और आप इसको free में download कर सकते हैं और आप इसको use भी कर सकते हैं यह एक site हो गई साथ में यहां पे एक और site है जिसका नाम है विडजी विडजी में भी आपको free as the stock footage और और के जो videos होते हैं वो आपको free में मिल जाते हैं आपको यहां पे simple सा वही चीज़ सर्च करना है जो भी चीज़ आपको चाहिए है उससे related आपको यहां पे search करना है और search करने के बाद आपको कुछ यहां पे pro videos दिखाए देंगे pro videos आपको फ्री नहीं है तो जो भी free videos रहेंगे वो भी आपको यहां पे दिखाए देंगे और आप इनको भी यहां पे free में download कर सकते हैं तो ये भी एक site है जहाँ पर आप free में videos को आराम से download कर सकते हैं. ये जो site है और जो भी आपको editing करना है वो आप यहाँ पर in video का use कर सकते हैं. इन सभी की में link आपको दे दूँगा तो आप इनका use कर सकते हैं. साथ ही मैंने यहाँ पर in video के complete videos यहाँ पर बनाए हुए थे अगर आपको in video की detailed information अगर check करना है तो आप यहाँ पर मेरे channel में आके in video अगर search करेंगे तो यहाँ पर आपको इससे related कुछ videos मिल जाएंगे जो की मैंने in video पर detailed video बनाए हुए थे वो भी आप यहाँ पर check कर सकते हैं इसके बाद जो यहाँ पर next way है वो है हमारा Instagram ads Instagram ads या फिर आप इसको Facebook ads भी बहुत सकते हैं यह जो ads रहेंगे यह रहेंगे हमारे banner ads क्योंकि अभी जो हमने यहाँ पर बात की थी हमने यहाँ पर video ads की बात की थी तो ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी लोग video की through ही promote करते हैं बहु लोगों के लिए provide कर सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर orders भी बहुत अच्छे आए हैं जैसे आप देख सकते हैं 75 है 383 है 47 है साथ में यहाँ और भी देखेंगे 75 1K प्लस है 1K प्लस है साथ में यहाँ पर 428 आपको यहाँ पर कुछ examples देख सकें मैंने पुरा अगर वो चीज़ चूस कर लेता है कि उसको क्या चाहिए है अगर वो कभी confused भी होता है तो यहाँ पर अगर आपके examples सो होते हैं तो वो उनमें से चूस कर सकता है और अगर उसको कोई भी चीज़ पसंद आ जाती है तो obviously बात है कि आपके पास order जरूर आएगा तो अभी हम य इक गिक को open करके यहाँ पर चेक कर लिया करते हैं कि यह actually में क्या चीज़ है जो प्रोवाइट कर रहे हैं अब आप यहाँ पर ads देख सकते हैं कि यह किस किस टाइप के banners यहाँ पर प्रोवाइट कर रहे हैं वो सारी चीज़ इन्होंने अल्रेडी दिखा के रखे हुई है कि यह किस-किस टाइप के बैनर से यहां पर प्रोवायईट कर रहे हैं आप यहां पर सारी चीज़ें फुल स्क्रीन करके चेक कर सकते हैं और यह जो भी design आप बोल सकते हैं. 5$ में आप इतना ही provide करेंगे और यहां पर 15$ में यह 3 यहां professional banners यहां provide कर रहे हैं और premium में यह तकरीवन 10 banners यहाँ 45$ में provide कर रहे हैं. तो आप भी इसी type कीment वगल बातिः नहें 25$ में आप पर एक साइज आपकी रहेगी स्क्वेर साइज and second जो साइज रहेगी आपकी Facebook टाइप की साइज जो यह साइज होती है तो आप लोगों के लिए एक सेट भी बना के दे सकते हैं कि पांस डॉलर में हम दो चीजें आपके लिए करके देंगे अब बात आती है कि आपको यहाँ पर बना के कैसी देना है तो यहाँ पर आपके लिए simple सा जो मेरा फैबरेट टूल है वो आपके लिए यहाँ पर सजिस्ट करूँगा मैं इस टूल का नाम है Canva Canva पर already मैंने बहुत सारी tutorials यहाँ पर बना के रखी हैं आप यहाँ पर सर्च करेंगे ads जैसे कि मैंने यहाँ पर ads सर्च किया आप यहाँ पर simple सा ads सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको different type के ads यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे Facebook ad leaderboard ad ad यहाँ पर Facebook app ads large rectangle ads medium rectangle ads और यहां पर Social Feed, Social Feed, Video Ads, A4, Documentary, Advertising, Flyer, इस टाइप के आपके पास डिफरेंट टाइप के एड्स होते हैं एड्स के बाद आप अगर Instagram लिए बनाना चाहते हैं तो आपको यहां पर Square Size वाला देखना है जैसे आप यहां पर देख सकते हैं Social Feed, Statics, Ads में यहां पर 1080, 1080 यहां पर Pixel आपको दिखाई दे रहा है तो आपको Simple सा इसको यहां पर Choose करना है और इसको आप अगर Choose करेंगे तो आपको यहां पर Instagram का Ad मिल जाएगा तो Simple सा मैंने यहां पर Click किया अब आप यहां पर देख सकते हैं कि जिस टाइप का भी Add आपको चाहिए है उस टाइप का Add आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं जैसे कि आप यहां पर जैसे मैंने आपको डिजाइन्स दिखाई हैं यह सारी डिजाइन्स आपको यहां पर सारी की सारी मिल जाएंगी आपको सिर्फ यहां पर तोड़ा सा टाइम लगाना है जिस टाइप की भी आप चाहें जैसे आप यह देख सकते हैं यह देख सकते हैं जो की आपके लिए paid में मिलती हैं लेकिन यहाँ पे वो सारी चीजे आपको free of cost मिल रही हैं बाद में आपको इसमें जो भी editing करनी है वो सारी editing आप यहाँ पे कर सकते हैं जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे जो भी आपको ads दिखाई दे रहे हैं जैसे ये एक है मैंने इसको simple सा open किया अब आपको इसमें जो भी editing करनी है clients की जो भी requirement है जो भी text है वो आपको यहाँ पर change करने पड़ेंगे साथ में यहाँ पर logo change करना पड़ेगा साथ में कुछ text और अगर आपको यह images वगरा सारी चीज़े अगर कोई भी चीज़ यहाँ पर change करनी है तो इस सारी चीज़े यहाँ पर edit करनी के लिए होती है आप हर चीज़ यहाँ पर change कर सकते है आपको जो भी चीज़ चेंज करनी है जैसे client ने कोई भी image प्रोवाइट की है simple सा आपको उस image को यहाँ पे add करना है and then आप उसको यहाँ पे उस image को simple सा लगा सकते जैसे यह image आपको नहीं चाहिए इस image को हटा देजे जो भी आपको client ने provide की है वो images आप यहाँ पे add कर सकते हैं और साथी साथ अगर client आप से कुछ examples मांगता है और आपके लिए कुछ images की जरूरत है तो आप यहाँ पे उस type की images को search कर सकते हैं जैसे जो भी आपका है माल लिजे आपका food है shopping है या आपका sous है माल लिजे आप sous के लिए add बनाना चाहते हैं तो आप simple से कोई भी sous की images यहाँ से बड़ी आसानी से आप यहाँ पे यह जो site है इसका नाम है pixaway.com इससे आप बड़ी आसानी से free of cost PNG type की images को आप बड़ी आसानी से download कर सकते हैं जैसे आप यह background free image है कि यहाँ पे कोई भी background नहीं रहेगा और आप इसको free में download कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको simple सा free में download कर लेना है जो भी आपको site चाहिए है उसमें आपको यहाँ पे simple सा download पे button दवाना है और आपकी image यहाँ पे download होना शुरू हो जाएगी तो जैसे ही मैंने यहाँ पे click किया और आप यहाँ पे देखेंगे कि जो भी मेरी image थी वो मेरी यहाँ पे download हो गई तो इस type से आप यहाँ पे इन images को download करके और simple सा आपको जाना है canva.com पे आपको canva.com पे जाके यहाँ पे उस image को upload कर देना है तो यह जैसे कि आप image देख सकते हैं same to same मैंने image यहाँ पे upload कर दी अब इसके बाद आपको जो भी यहाँ पे text वगरा client ने दिये हुए है वो सारे text आपको जिस type से लगाने है वो सारी चीज़े आप यहाँ पे लगा सकते हैं जो भी चीज़े आपको और भी text अगर आपको add करने है वो सारे text आप यहाँ से add कर सकते हैं जो भी चीज़ आपको लगती है वो हर चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पे simple सा यह लिया और मैंने इसको यहाँ पे add कर दिया कि यहाँ पे अगर यह कोई sale il का है तो इस type से आप इसको पूरा का पूरा एक add बड़ी आसानी से और बहुत ही कम समय में आप इसको बना सकते हैं आपके पास यह flip का option होता है simple सा आप इसको flip कर दीजे और जिस type से आपको लगता है उस type से आप एक पूरा complete banner mintों में आप यहाँ पे create कर सकते हैं तो आपने देखा कि यह एक banner मैंने यहाँ पे बना दिया है यह इतना खास नहीं बना है लेकिन आप जब भी बनाएंगे एक खास banner ही आपको client को बना के देना है कि वो उससे खुस हो जाए प्रसन हो जाए और background में जो भी images आप लगाना चाहें वो सारी चीज़ें भी आप कर सकते हैं मन लिजे आपको background में solid color चाहिए client की जो भी requirement है उसके हिसाब से ही आपको पूरा काम करना है तो आप अभी देख सकते हैं यहाँ पे मैंने background भी इसका change कर दिया और जो भी चीज़ें आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा वो है तो आप इसको सारी चीज़ें आपके पास customizable options होते हैं तो जो भी चीज़ आपको लगती है वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं और यह सारी चीज़ें free of cost है और जैसे ही आपका पूरा बनके तयार हो जाता है simple सा आपको यहाँ पे इसको download कर लेना है और आपका banner एक minute में बनके यहाँ पे तयार हो जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमने banner यहाँ पे बनाया हुआ था वो पूरा banner यहाँ पे बनके तयार हो गया simple सा आपको यह जो banner है यह आपको client के पास भेजना है and then इस type से आप अपने orders को fulfill भी कर सकते हैं तो एक और जो skill थी यहाँ पे वो थी कि आप यहाँ पे Instagram, Facebook, किसी type के भी ads बनाके लोगों के लिए sale कर सकते हैं और उनसे एक अच्छी earning कर सकते हैं तो इसके बाद जो most demanding topic है वो है photo retouching photo retouching हर कोई करवाना चाहता है जो भी Instagram पे है almost Instagram पे तो सभी लोग कुछ वहाँ पे filters लगाते हैं अगर वो filters लगाते हैं उनसे उनका काम हो जाता है तो perfect वात है लेकिन अगर उनका उससे काम नहीं होता है तो फिर वो यहाँ पे freelancers को search कर सकते हैं आप यहाँ पे images को देख सकते हैं जैसे ये एक image थी उसको retouch करके इस type का बना दिया ये एक image थी या कोई भी आप यहाँ पे images को देख सकते हैं उनको retouch करके एकदम perfect image बना दी तो यह एक perfect way है जहां से आप एक अच्छी earning कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि order बहुत ही अच्छे आते हैं लोगों के पास यहाँ पर मन लीजिए यह product की ही एक image है तो यहाँ पर product की image के लिए यहाँ पर 848 ही यहाँ पर orders आए हैं 38 है 442 है 387 है साथ में यहाँ पर नीचे जाएंगे 571, 112, 1K+, यहाँ पर भी 1K+, आप यहाँ पर और भी नीचे देखेंगे 1K+, 234 यहाँ पर अच्छे खासे orders आते हैं simple साथ जो भी आपको image मिली है उसको वो retouch करके दे रहे हैं यहाँ पर आप किस tool के use कर सकते हैं वो भी मैं आपके लिए यहाँ पर बता दिया करता हूं यहाँ पर retouching के लिए एक जो best tool मुझे लगा जो मैंने online सर्च किया यहाँ पर मुझे वो tool लगा makeup.pho.to यहाँ पर हुआ makeup.photo इसको आप बोल सकते हैं तो आप यहाँ पर examples देख सकते हैं जैसे यह एक photo थी उसका उन्होंने retouch करके इस type से बना दिया इसके बाद यह कोई एक image थी इसको retouch करके इस type से बना दिया और भी यहाँ पर आप देख सकते हैं यह एक image थी उसके बाद retouch करके इस type से यह image बन गई तो आप यहाँ पे examples देख सकते हैं जैसे यहाँ पे आप देख सकते pimples बगरा हैं और यहाँ पे eyes में भी कुछ red-red eyes दिखाई दे रहा है तो यह जो tool है यह simple सा one touch में है मतलब सिर्फ आपको यहाँ पे एक photo upload करनी है और बाकी जो पूरा काम है वो यह tool यहाँ पे कर दिया करता है जैसे आप यहाँ पे simple सा यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है enhance your photo आपको simple सा यहाँ से कोई भी एक photo यहाँ पे एड़ करनी है जैसे कि आप यहाँ पे example भी देख सकते हैं मैंने खुद की ही फोटो यहाँ पे upload करके इससे पहले मैंने चेक किया था आप यहाँ पे और भी कोई फोटो यहाँ पे ले सकते हैं कोई भी आप image अपनी उठा लीजे वो आप यहाँ से upload करके और simple सा उसका retouch भी आप यहाँ पे कर सकते हैं खुद तूल ही यहाँ पे कर दिया करता है आप यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने skin makeup कर दिया यहाँ पे sign remover कर दिया wrinkle smoothing कर दिया red eye अगर जैसे की एक image में मैंने आपको दिखाया था कि eyes में यहाँ पे red red दिखाया दे रहा था यहाँ पे teeth whitening की अगर आपके दात पीले टाइप से अगर दिखाया दे रहे हैं तो उसको यह teeth whitening भी कर दिया करता है साथ में यहाँ पे glamour effect और भी यहाँ पे color enhancement भी आप चाहें तो वो चीज़ भी आप यहाँ पे कर सकते हैं अब आप इसको check भी कर सकते हैं इससे पहले यह image कैसी दिखाई दिया करती थी अभी यह image कैसी दिखाई दे रहे हैं तो आपको साथ यहाँ पे difference दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे आप थोड़ा सा notice करेंगे अभी मैं जब इसको click करूँगा तो यहाँ पे आपको यहाँ पे check करना है कि यहाँ पे कुछ अंतर पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है देखिए अभी मैंने यहाँ पे क्लिक किया आपको यहाँ पे कुछ अलग image दे रही है और जो मैंने अभी enhance किया है अब मैं यहाँ पे छोड़ रहा हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यह एक अलग image तो यहां पर यह एक best tool है जो आपको retouching करके दे दिया करता है जैसे यह कोई भी images आप यहां से ले सकते हैं और इनको retouch करके आप बड़ी आसानी से दे सकते हैं इसके बाद भी इसमें काम अगर कुछ बसता है जैसे अगर आपको लगता है कि इसमें कोई भी काम बसता है और आपके पास मालिजे फोटो सॉप नहीं है जैसे कि यह फोटो सॉप एक बहुत ही सांदार टूल है जिसका यूज़ करके आप इस फोटो को और अच्छा बना सकत तो अगर आपके पास Photoshop नहीं है, तो Photoshop Looking Like Photoshop एक टूल में आपको बता रहा हूँ, जिसका नाम है photopea.com, यहाँ पे आप इसकी spelling चेक कर सकते हैं, photopea.com, और आप यहाँ पे simple सा यह जो टूल है, यह completely Photoshop की तरह काम करता है, आपको यहाँ पे simple सा यह 100% free टूल है, आपको यहाँ पे editing आप यहाँ से कर सकते हैं, तो यह भी एक बहुती सांदार टूल है, आपको यहाँ पे जो भी लगता है, आप इसमें यहाँ पे photo को upload कीजिए, और जो भी आपको अगर background remove करना है, जो भी सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं, तो यह भी एक perfect टूल है, इसमें थोड SD file, XD file, sketches, PDF, और भी बहुत type की files को यहाँ पे आप edit कर सकते हैं, और आप उनको save भी कर सकते हैं, मतलब आप अगर चाह रहे हैं कि export करना है, तो simply सा यहाँ पे export as का option आता है, आप same image को यहाँ पे export भी कर सकते हैं, आपको यहाँ पे एक भी रुपया pay करने की जरूरत नहीं है तो यहाँ पे एक और, ये एक और skill हो गई, photo retouching की की आप इससे एक अच्छी earning कर सकते हैं, इसके बाद जो next way है, वो है हमारा background removing का, जो की best selling बोज सकते हैं, या सभी के लिए इसकी जरूरत पढ़ती है background removing की, mostly जो भी stores होते हैं, उनके लिए इनकी सबसे जरूरत पढ़ती ह कि उनके जो भी products होते हैं, उनका background उनको remove करवाना परता है, तो यहाँ पे simple सा आपको करना गया है, आप यहाँ पे यही service provide कर सकते हैं, कि आप यहाँ पे कोई भी चीजों उसका background remove करके आप दोगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, कि कोई भी image है, जैसे ये एक image है, यह यहां पे जो भी background था वो सारा इन्होंने remove करके दे दिया यहां पे भी आप देख सकते हो कि यह जो background था उसको इन्होंने remove कर दिया और यहां पे भी background था उसको remove कर दिया फिर आप उसको png आपको provide करनी है and then वो उस image को कहीं भी use कर सकते हैं तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि background removing पे यहाँ पे बहुत सारे orders आते हैं और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी यहाँ पे इन्होंने gigs यहाँ पे provide की हैं यहाँ पे I will remove background 300 photos I will do remove background और cut out 120 images super fast इस type से आपको यहाँ पे services provide करनी है और जो भी आप service provide करोगे उससे आप एक अच्छी earning यहाँ पे generate कर सकते हो जैसे यहाँ पे लिखा I will remove background 25 images in less than 24 hours यहाँ पे इसलिए यह सारी चीज़ें लोग provide कर दिया करते हैं क्योंकि उनके पास automatic tools होते हैं आपके पास obviously बात है कि अगर आपके पास automatic tools रहेंगे तो आप एक अच्छी earning यहाँ पे generate कर सकते हैं तो यहाँ पे हम किसी को भी यहाँ पे open करके देख लिया करते हैं कि यह जो इनकी gigs है इसमें यह क्या यहाँ पे provide कर रहे हैं अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो $5 का इनका basic plan है इसमें यह 25 easy यहाँ पे 12 complex और 5 hard picks यहाँ पे provide कर सकते हैं और 2 very hard picks यहाँ पे इनके कुछ ना कुछ examples होंगे कि क्या इनके लिए hard है और क्या अब जैसे यह है यह जो रहेगी यह simple image में रहेगी किसी का बहुत ही hard background है कि किसी के पीछे पेड़ पौदे सारी चीजिया अगर दिखाई दे रही हैं तो वो चीज यह जो hard picks में consider करते होंगे और जो very hard picks होती है उच में रहा करता है कि looking like same background रहा करता है माल लिजे red color की यह image है और साथ में यहाँ पे background भी यहाँ पे red color कर रहा करता है तो उसके लिए यह लोग very hard picks में यहाँ पे उसको consider किया जाता है अब आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे unlimited images रहेंगी साथ में आपे high resolution यह provide करेंगे और आप उन images को commercial use के लिए भी use कर सकते हैं क्योंकि obviously बात है यह इनकी images नहीं है ना ही आप उनके लिए कोई image provide कर रह हैं और उनी की image आप उनको return back कर रहे हैं तो आप उसका commercial use कीजिए या personal use कीजिए यह तो सिर्फ लिखने की बात है बाकी इन्होंने लिखा हुआ है कि यह commercial use में भी आप उसको use कर सकते हैं अब आपका यह question होगा कि आप background को remove कैसे करेंगे तो जैसे कि मैंने आपको last टूल ब कर सकते हैं जैसे आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपको background eraser करके एक टूल होता है आप इसका use कर सकते हैं यह अगर आपको difficult लगता है in case तो जो मेरे फैबरिट टूल है वो मैं आपके लिखा दिया करता हूँ first जो मेरा फैबरिट टूल है वो है remove.dz यह सबसे simple टूल ह इससे simple टूल और कुछ हो भी नहीं सकता simple सी आपको lines यहां पर draw करनी पड़ती है और आप यहां पर किसी का भी background यहां पर remove कर सकते हैं तो जैसे हम यहां पर कोई भी image ले लिया करते हैं जैसी यह एक image थी हमने simple सा इस image को यहां पर upload किया और simple सा image upload होने के बाद यह खुद व perfect तरीके से इसका background यहां पर remove किया है मैं आपको यहां पर zoom करके भी दिखा दिया करता हूँ कि A to Z जो भी यहां पर इन्हों ने background रिमूफ किया है इसका background रिमूफ एकदम perfect तरीके से हुआ है simple सा आपको इस file को यहां से download कर लेना है download करके आपको अपने client को यहां पर provide कर दे account भी यहां पर बना के रखा है और साथ ही मैंने यहां पर एक दो प्लान भी purchase करके रखे हुए है इसके साथ में यहां पर एक और टूल है जिसका भी आप background रिमूफ के लिए आप use कर सकते हैं जैसे इसका नाम है canva.com यहां पर simple सा आपको करना क्या है आपको यहां पर blank वाल image यहां पर ले सकते हैं जिसका आपको background remove करना हो तो यहां पर मानली जीए यह एक image मैं ले लिया करता हूँ इस image मैं से मैं पूरा background यहां पर remove करूँगा तो मैं बाकी जो content है इस सारा content मैं यहां से हटा दिया करता हूँ तो यह जो image है मैं इसको यह actually मैं यह image नहीं है यह एक आपको इस इमेज को यहां पे लेना है, आपको इसको select करना है, then effects में आपके लिए एक option आता है, remove background का, आपको यहां पे मैं zoom करके दिखा दिया करता हूँ, यह आपको दिखाई दे रहा है, remove background आपको simple सा इस पे click करना है, and then अभी आप देखेंगे, मुस्किल से 1 second का time लगेग और यहां पे आपका completely background यहां से remove हो जाएगा, तो अभी आप यहां पे देख सकते है, इसका background पूरा remove हो गया, यह तो चलिए जो भी है, यह background यहां पे दिखाई दे रहा है, यह सारी चीज़े मैं हटा दिया करता हूँ, अब आप यहां पे देख सकते हैं, कि जो भी आपका content था, वो सारा मैंने हटा दिया ताकि आपको एकदम clear दिखाई दे तो ये जो है, अब आप देख सकते हैं कि जो भी हमारा background था इस image का वो बहुत ही perfect तरीके से इसमें remove कर दिया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 1% भी यहाँ पे ऐसा नहीं लग रहा है कि इसमें background या आपको manually कुछ भी काम करके देने की जरूवत है आप यहाँ पे हर चीज बहुत ही clear तरीके से देख सकते हैं, हर चीज एकदम perfect तरीके से यहाँ पे background remove किया गया है और आप इस image को बड़ी आसानी से download भी कर सकते हैं आपको image को download करना है तो आपके पास यहाँ पर download का option होता है, simple से आपको यहाँ पर download पर जाना है, then यहाँ पर एक option आता है transparent background अगर आप यहाँ पर transparent background नहीं करेंगे, तो यह white background के साथ में आएगी जैसे मैं एक white color का background यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको अब यहाँ पे इसी image को एक बार में यहाँ पे transparent में download करता हूँ यहाँ पे जो यह transparent वाला option है आपको simple सा इसको transparent पे click करना है and then आपको इसको download करना है अभी आप जो यहाँ पे image देखेंगे वो image background free image होगी और यह जो पीछे white background था यह यहाँ पे नहीं दिखाई देगा तो यहाँ पे पहले हमारी जो पुरानी image थी वो हम यहाँ पे open कर लिया करते हैं तो यह वो हमारी पुरानी image है जो कि हमने यहाँ पे background के साथ यहाँ पे download की थी और यह वो अभी वाली image है तो आप यहाँ पे इन दौनों में यहाँ पे अंतर देख सकते हैं कि एक में जिसमें background नहीं है और दूसरे में यहाँ पे आपको थोड़ा सा अंतर यहाँ दिखाई देगा इसमें आपका white background है और यह एकदम background free यहाँ पे download ही है तो इस type से भी आप यहाँ पे remove background कर सकते हैं तो यह दौनों ही मेरे favorite tool है इन ही का मैं use करता हूँ जब भी मेरे पास कोई contract आता है, offer आता है तो मैं simple सा इसमें image को upload करता हूँ photo को download करता हूँ and then मैं इसको clients को send कर दिया करता हूँ तो इन दौनों मैंसे जिस भी tool का आप use करना चाहें उस tool का आप use कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से आप background remove करेंगे clients को provide कर दिजे and then यहाँ पे आपका order fulfill हो जाता है तो यह एक और perfect skill थी जिसमें आपको बहुत अच्छे orders मिलने के chances थे simple सा आपको background remove करना है that's it इसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं करना है इसके बाद जो यहाँ पे next हमारी skill है वो है logo designing logo designing आपको पता है कि logo designing एक ऐसी चीज है जो की all time hit रहा करती है कि मतलब hard time लोग नए नए business स्टार्ट करते हैं किसी को simple है social media के लिए चाहिए है किसी ने new website बनाई है किसी ने नया store बनाया है यहाँ पर डे लोग कोई drop shipping store बना रहा है तो यहाँ पर डे लोगों के लिए एक नए logo की जरूरत पड़ती है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि logo designing के बहुत ज़्यादा offers आते हैं बहुत ज़्यादा orders आते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं 1K plus order है 1K plus order है यहाँ पर 6 order है आप यहाँ पर देख सकते हैं यह कुछ order के साथ में यह कुछ animation बगेरा भी यहाँ पर provide कर रहे हैं इसलिए यह बहुत ही costly है लेकिन आप इसके भी देख सकते हैं तक्रीवन 6 orders यहाँ पर आई हुए हैं साथ यहाँ पर किसी में भी देखेंगे तो सभी के यहाँ पर 1K plus हैं आप जो भी logo देखेंगे सभी में यह भी कुछ ऐसी services है कि यहाँ पर animation भी यह provide कर रहे हैं इस टूल में आपको सारी चीजें आपको मिल जाती हैं आप यहाँ पर intro outro अगर search करेंगे तो YouTube के जो intro outro होते हैं इसमें जो logo type के होते हैं जैसे यह आप एक logo देख रहे हैं इसमें आपको logo की different type के दिखाई दे जाएंगे कि यहाँ पर आपका logo रहेगा और भी आप यहाँ पर check कर सकते हैं जैसे यह आपने देखा कि यहाँ पर आपका simple सा last में logo बचेगा तो यह कुछ इस type के हैं जिनको आप यह service भी provide कर सकते हैं जो की animate वाली है तो यह service भी आप provide कर सकते हैं साथ में यहाँ पर जो मैं अभी logo designing की बात कर रहा था तो logo designing यह बहुत जादा order आते हैं यहाँ पर भी आप दो tools का use कर सकते हैं इनको fulfill कर निकले और यहाँ पर दो type की services रहा करते हैं आप यहाँ पर किसी भी service को खोलेंगे जैसे मैंने यह service को ही यहाँ पर open किया और यहाँ पर आपको क्या दिखाई देगा कि किसी किसी में जो इनके standard plans हैं इसमें यह एक source file provide करते हैं vector file यहाँ पर unlimited revisions है साथ में यहाँ पर premium में यहाँ और कुछ यह media kit वगरा भी provide करते हैं तो यहाँ पर अगर हम simple सा basic में चलें कि सिर्फ आप यहाँ पर एक logo लोगों को provide करेंगे और उसकी JPEG आपको provide करनी है PNG image provide करनी है और revisions आप obviously बात है unlimited कर सकते हैं जब तक कि client satisfied नहीं हो जाता है तो simple सा आपको यह अगर एक service complete करनी है तो वो आप कैसे कर सकते हैं एक तो यहाँ पर tool है जिसका नाम है Canva जिसका आप बहुत ही आसानी से use कर सकते हैं यहाँ पर simple सा आपको logo लिखना है और आपको यहाँ पर जिस type का भी logo यहाँ पर create करना है उस type का logo आप as per client request आपके पास यहाँ पर different type के options होते हैं आप किसी type का भी logo यहाँ पर बना के दे सकते हैं आप यहाँ पर कोई भी logo अगर select करते हैं मालीजे हमने इस logo को यहाँ पर select किया अब यहाँ पर इसके साथ में यहाँ पर आपके पास और भी बहुत सारे customization होते हैं आपको यहाँ पर color matching करना है या इसकी जगह कोई नया आपको icon डालना है तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं मालीजे यह जो color है यह client को पसंद नहीं आ रहा है उसको red color चाहिए है तो simple सा आप यहाँ पर red color भी कर सकते हैं जो भी आपको लगता है वो चीज हर चीज आप यहाँ पर edit कर सकते हैं तो जैसे इसका color यहाँ पर white है मैं इसका color यहाँ पर red कर दिया करता हूँ इसका जैसे यह color है और मुझे इसकी जगह पर यह जो same color है इसको मुझे use करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारा logo हो गया वो एक matching में बन गया आपका red and golden color में यह आपका logo यहाँ पर बनके तयार हो गया तो इस type से आप clients को logo provide कर सकते हैं आपको जो भी चीज इसमें change करनी है वो सारी चीज़ें आप change भी कर सकते हैं आप यहाँ पर elements में जाएंगे तो जो भी चीज आपको चाहिए है उससे related आप elements यहाँ पर find कर सकते हैं जैसे मान लीजे आपको यहाँ पर simple से चीज चाहिए है आपको कोई भी चीज चीज चाहिए है बहुत सारी आपको यहाँ पर यह भी आप देख सकते हैं कि यह अगर आपको इस टाइब का logo में यूज़ करना है जो भी चीज आप यहाँ पर यूज़ करना चाहें सिर्फ आपको यह चीज पता होना चाहिए कि आपको क्या चाहिए है या आपके क्लाइंट को क्या चीज चाहिए है वो चीज का नाम आपको पता होना चाहिए वो सारी चीज Ёआपको यहाँ पर मिल जाएगी जो भी चीज आपको लगता है माली जै आपको Kingman चैजामपल के लिए दिया हुआ ए आपको एक tag से related कोई भी आपको यहाँ पे logo बनाना है simple सा आप यहाँ पे tag search किजे आपको यहाँ पे tag से related सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी और जिस type का भी आपके client की requirement है उस type से आप वो चीज़ वहाँ पे add कर सकते हैं और उस type से आप वहाँ पे logo उसको बना के दे सकते हैं तो यहाँ पे आपके और आपके client पे depend करता है कि उसके लिए क्या चीज़ चाहिए है उसी के हिसाब से आप यहाँ पे logo बना सकते हैं तो यह एक तरीगा है जिससे आप अच्छा कासा एक logo यहाँ पे create कर सकते हैं यह तो मैंने आपको example दिखाने के लिए कुछ भी यहाँ पे बनाया हुआ है आप इसको जैसा चाहें वैसा आप इसको create कर सकते हैं इसके बाद जो एक और website है उसका नाम है freelogodesign.org आप यहाँ पे देख सकते हैं freelogodesign.org यहाँ पे आपको logo बनाने के लिए बहुत ही simple रहा करता है simple सा आपको जो भी आपकी website है उसका नाम डालना है जैसे मेरी जो site है उसका नाम है अनंत विजासौनी तो मैंने यहाँ पे अनंत विजासौनी लेका अब मेरी किस category में है वो category आपको यहाँ पे select करना है तो जैसे मेरी internet से related है या मेरी technology से related है आप यहाँ पे different type के check कर सकते हैं and then आपको यहाँ पे get start पे click करना है तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है उससे related मुझे यहाँ पे कुछ logos इसने suggest कर दिये जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं internet से related कुछ logos इसने suggest कर दिये और भी आपको यहाँ पे logos आते रहेंगे जैसे भी आपको अब यहां पर अगर आपका internet से related नहीं है आपका अगर technology से related है तो भी आप यहां पर check कर सकते हैं और जो भी logo आपके लिए पसंद आ जाता है उसको आप यहां पर customize भी कर सकते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं कि यह मेरा यहां पर name आ रहा है आप इस name को edit भी कर सकते ह जो भी आपको लगता है इसको आपको edit करना है तो simple सा आप यहाँ पर जाएए simple सा आप इसको edit कर दीजिए तो जैसे मैंने यहाँ पर अनन्त, विजय, sony यहाँ पर किया तो यह मेरा नाम आ गया यहाँ पर साथ में यहाँ पर आपको कॉन से font यहाँ पर चाहिए है तो वो fonts आप यहाँ पर select कर सकते हैं जो भी font आपको पसंद आता है वो आप एक font यहाँ पर select कर लिजे तो यह मैंने font कर दिया आपको इसका color लगता है कि आपको इसका color कुछ change करना है तो आप इस टाइप से का color change कर सकते हैं इसके बाद आपको जो ये icon है अगर आपको ये icon same यही रखना है तो आप यही icon रख सकते हैं और अगर आपको लगता है कि इसको आपको remove करके कोई और icon आपको चाहिए है तो वो icon भी आप यहाँ से add कर सकते हैं आपको यहाँ पर add icon पर click करना है और जिस type का भी आपको icon चाहिए है वो आप यहाँ पर search कर सकते हैं तो जैसे मैंने यहाँ पर simple सा internet यहाँ पर search किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं different type के icon आगए तो मैं यहाँ से अभी फिलाज के लिए किसी को भी यहाँ पर choose कर लिया करता हूँ तो यह मेरे पास एक icon आगया और यह पूरे process मैं आपको थोड़ा सा थोड़े से आपको experiments करने पड़ेंगे कि यहाँ पर आपकी यह पूरा आपका किस type से बन सकता है जो भी आपका है वो आपको perfect आप उसको और ज्यादा अच्छा कैसे बना सकते हैं यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर experiment करनी पड़ेंगी तो जैसे जो भी यहाँ पर यह है इन सभी के colors वगरा मुझे अगर change करना है तो मैं उन सभी के color से यहाँ पर change कर दिया करता हूँ ताकि एक matching होनी चाहिए कि जो भी मेरी matching है वो आपकी एकदम perfect होनी चाहिए तो आपको अगर इसका भी color लगता है तो आप इसका भी यहाँ पर color change कर सकते हैं इस shape का color change करना है कि मैं इसका भी यहाँ पर red color कर दिया करता हूँ तो यह जो एक logo बना तो इससे क्या लगता है कि एक color combination इसमें आ गया simple सा preview करके देख सकते हैं कि आपका logo अभी कैसा दिखाई दे रहा है वो आप preview आपको दिखाई दे जाएगा और logo दिखने के बाद आप simple सा उसको download भी कर सकते हैं और ऐसा भी आप कर सकते हैं यहाँ से आप examples देख सकते हैं and then आप यहाँ पर canva में logo बड़ी आसानी से design कर सकते हैं जैसे यह एक logo है अगर आपको png में चाहिए है और इसका background आपको नहीं चाहिए है तो simple सा आप यहाँ पर इसमें बिना background के भी इसको download कर सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे black color type से आ रहा है तो यहाँ पर आपको simple सा download पर click करना है और download पर जब आप click करेंगे then आपको यहाँ पर translate पर करना है and then आप यहाँ पर download करेंगे तो जो भी logo हमारा यहाँ पर download हुआ है अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें जो है कोई भी background नहीं आ रहा है जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो भी हमारी image थी उसमें यहाँ पर एक black color का background था जबकि जो हमारी image download हुई थी उसमें यहाँ पर कोई भी background नहीं था तो यह भी एक सांदार टूल है, logo designing का, logo designing में simple सा आपको first जो copy आपको client को provide करनी है, वो आपको JPG में करनी है, then जब client उसको ok करते, then आपको एक PNG डाउनलोड करनी है, and then background free जो होती है, वो image आपको download करनी है, and then आपको उसको client को handover कर देना है, then आपका यहाँ पे जो आपका logo designing का project है, वो यहाँ पे आके आपका finish हो जाएगा, तो यहाँ पे मैंने आपके लिए 5 skills बताई हैं, कि इन 5 skills पे आप काम कर सकते हैं, यह जो 5 topic मैंने आपको बताए हैं, इन 5 topic पे आप का करेंगे, तो आपको अच्छे खासे order सा सकते हैं, इसके अलावा, मैंने आपको तकरीवन 9 tools बताए हैं, उसमें से सिर्फ एक दो ही premium tools है, कि उसका free version भी है, और साथ में premium version भी है, तो आप इन सारे tools का use कर सकते हैं, और आपको अगर ऐसा लगता है, कि इन में से कोई भी एक skill थी या इन में से कोई भी एक ऐसा topic था, जिस पे मुझे एक complete tutorial बनाना चाहिए, तो आप वो चीज़ जरूर कमेंट कीज़े, तो मैं उसके लिए एक complete tutorial भी आपके लिए बना के दे सकता हूँ, तो I hope आपके लिए ये पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा, वीडियो अच सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलेगा, ताकि ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो और मनी मेकिंग टिप्स और ट्रिक्स जो आपके लिए लेके आता हूँ, वो सबसे पहले आप देख सके, थेंक्यो दोस्तों